स्टूडेंट, हम आपके लिए लेकर आए हैं बीए प्रथम वर्ष के सेकंड सेमेस्टर विषय प्राथमिक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य, जिसे अंग्रेजी में First Aid and Health कहते हैं। उसका यह भाग बारह ग्यारह भाग हम करवा चुके हैं, वो प्लेलिस्ट में पड़े हुए हैं, तो आप देख सकते हो। उसमें पूरी तीन यूनिट समाप्त करवा चुके हैं, यह चौथी यूनिट है। तो आज हम शुरू करेंगे क्वेश्चन नंबर एक से। क्वेश्चन नंबर एक, हेडफील्ड के अनुसार सामान्यतः मानसिक स्वास्थ्य संपूर्ण व्यक्तित्व का पूर्ण सुव्यवस्थित कार्य है। इसमें ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर दो, एक वर्ष में आत्महत्या के दो दशमलव छः लाख से अधिक मामले के साथ भारत दुनिया की आत्मघाती राजधानी है। क्वेश्चन नंबर तीन, डी ए एल वाई का अर्थ है गतिशील समायोजित लाइन वर्ष। क्वेश्चन नंबर चार, W H O W H R दो हज़ार एक के अनुसार है कि दुनिया भर में 121 मिलियन लोग अवसाद से पीड़ित हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच, निरंतर अवसादग्रस्तता विकार को डिस्थीमिया अवसाद भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर छः, जी ए डी का अर्थ है सामान्यीकृत चिंता विकार। क्वेश्चन नंबर सात, अवसाद के लिए प्रथम पंक्ति उपचार अवसादरोधी है। क्वेश्चन नंबर आठ, भय का विकार एक प्रकार का चिंता विकार है। क्वेश्चन नंबर नौ, एगोराफोबिया क्या है? खुली जगह का डर। क्वेश्चन नंबर दस, अभिघातज के बाद के तनाव विकार के लक्षणों में शामिल है एक दर्दनाक घटना को फिर से जीना। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, द्वंद्वात्मक व्यवहार परक चिकित्सा में कितना समय लगता है? एक वर्ष। क्वेश्चन नंबर बारह, भ्रम झूठी मान्यताएं हैं जो भ्रामक दिखाए जाने के बाद भी दूर नहीं होती। इसमें ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर तेरह, एक गंभीर मानसिक स्थिति जो वास्तविकता से संपर्क के नुकसान से संकेतित होती है उसे साइजोफ्रेनिया कहा जाता है। इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर चौदह, लाइसर्जिक एसिड डाइएथिलामाइड एलएसडी एक शक्तिशाली मतिभ्रम है जिसे सबसे पहले सन 1938 में संकलित किया गया था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, मानसिक स्वास्थ्य एक सीधे सीखे गए व्यवहार के अलावा और कुछ नहीं है जो सामाजिक रूप से समायोजी होता है और जो व्यक्ति को जीवन के साथ पर्याप्त रूप से अनुकूलित करने में मदद करता है। यह परिभाषा दी गई है स्टेरेंज द्वारा। क्वेश्चन नंबर सोलह, मानसिक स्वास्थ्य अधिकतम खुशी तथा प्रभावशीलता के साथ वातावरण एवं उसका दूसरे व्यक्तियों के साथ मानव का समायोजन है। मानसिक स्वास्थ्य की यह परिभाषा दी गई है स्टेरेंज द्वारा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति प्रायः मुक्त होता है द्वंद्व तथा तनाव से, दुश्चिंता तथा कुंठा से, अवसाद से, इन सभी से। क्वेश्चन नंबर अठारह, किन गुणों वाला व्यक्ति मानसिक रूप से स्वस्थ माना जाता है? चिंता एवं संघर्ष रहित एवं पूर्णतः नियोजित व्यक्ति, श्रेष्ठ एवं संतुलित आत्म मूल्यांकन करने वाला व्यक्ति, संवेगात्मक रूप से परिपक्व एवं निर्णय लेने में सक्षम व्यक्ति, ये सभी इसमें द ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, वह समायोजन अपेक्षाकृत अच्छा है जो विफलताओं और मानसिक तनाव द्वारा उत्पन्न संघर्षों को कम करने एवं विफलता उत्पन्न करने वाली परिस्थितियों में परिवर्तन कर सके। यह कथन किसका है? कुल्हन का यह कथन है। क्वेश्चन नंबर बीस, मानसिक स्वास्थ्य का निर्माण करने वाले मुख्य कारक हैं घरेलू वातावरण, विद्यालय का प्रभाव, सामाजिक प्रभाव, ये सब इसमें द ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, घरेलू वातावरण को कौन सा पहलू बच्चे के मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करने में महत्वपूर्ण होता है? परिवार का विघटन, निर्धनता, माता पिता का व्यवहार एवं अनुशासन, ये सब इसमें द ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर बाईस, मानसिक स्वास्थ्य को स्पष्ट रूप से परिभाषित करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? विलियम स्विट्जर था। क्वेश्चन नंबर तेईस, मानसिक रोगों के लिए वैकल्पिक उपचार है योग एवं ध्यान, पौष्टिक आहार, व्यायाम, ये सभी इसमें द ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान का मुख्य उद्देश्य क्या है? व्यक्तियों को अपनी अंतःशक्तियों से अवगत करवाना, मानसिक स्वास्थ्य की सुरक्षा, मानसिक रोगों की रोकथाम एवं उपचार, ये सभी इसमें द ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, मानसिक स्वास्थ्य के संबंध में समाज में व्याप्त अंधविश्वास में परिवर्तन लाने का प्रयास करना एक ध्येय है मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान का। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, मानसिक स्वास्थ्य में शामिल होता है हमारा भावनात्मक कल्याण, हमारा मनोवैज्ञानिक कल्याण, हमारा सामाजिक कल्याण, ये सब इसमें द ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले मुख्य कारक हैं आनुवंशिकता, मस्तिष्क में रासायनिक असंतुलन, मानसिक आघात, ये सब इसमें द ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, चिकित्सा शास्त्रियों के अनुसार कौन सी शारीरिक व्याधियां मानसिक कारकों से उत्पन्न होती हैं? ये उसमें रक्तचाप, मधुमेह, हृदय रोग, ये सभी उत्पन्न होती हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस, मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति होता है स्वस्थ चित्त एवं चिंता रहित, पूर्णतः समायोजित एवं आत्मनियंत्रित, आत्मविश्वासी एवं संवेगात्मक रूप से स्थिर, इन सभी गुणों से युक्त। इसमें द ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर तीस, शारीरिक स्वास्थ्य के मुख्य घटक क्या हैं? शरीर की संरचना, हृदय की फिटनेस एवं लचीलापन, पेशीय सहनशीलता एवं पेशियों की ताकत, ये सभी। क्वेश्चन नंबर इकतीस, शरीर तथा स्वास्थ्य को स्थिर, सुदृढ़ और उत्तम बनाए रखने के लिए तीन उपस्तंभ कौन से हैं? आहार, निद्रा, ब्रह्मचर्य, ये तीनों।
क्वेश्चन नंबर बत्तीस, मानसिक रोग संबंधित हो सकते हैं व्यक्तित्व मनोदशा से, खाने की आदतों से, चिंता आदि से, इन सभी से। इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, मुख्य मानसिक रोगों की सूची में शामिल है phobia, mood disorder, cognitive disorder, ये सभी इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, निम्न में से कौन कौन से मनोरोग हैं? व्यक्तित्व विकार, सिजोफ्रेनिया, मदसार, ये सभी इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, निम्न में से कौन प्रमुख मानसिक रोग है? अवसाद, एक ध्रुवीय अवसाद, सभी राग विस्फोटी विकार, सभी इसमें से ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, मानसिक रोगों का उदाहरण नहीं है। गोनोरिया। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, निम्न में से कौन मनोरोगों की सूची में शामिल है? मनोविक्षिप्त मानसिक मंदन, सिजोफ्रेनिया, ये सभी इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, आनुवंशिक मनोरोग का उदाहरण है मदिरापान, मंदबुद्धि, मिर्गी, ये सभी। क्वेश्चन नंबर उनतालीस, मनोविक्षिप्त साइकोसिस वर्ग का मानसिक रोग निम्न में से कौन सा है? सिजो सिजोफ्रेनिया, उन्माद, अवसाद, ये सभी इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर चालीस, मोटे व्यक्तियों को अधिक प्रभावित करने वाला रोग है उन्माद, अवसाद, उदासी, ये सभी इसमें से ये सभी। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, स्थूल व्यक्तियों में अधिक होने वाला मानसिक रोग है भावात्मक रोग, हिस्टीरिया, हृदय रोग, ये सभी। क्वेश्चन नंबर बयालीस, मानसिक रोगों से होने वाले मुख्य नुकसान हैं दुख तथा जीवन के आनंद में कमी आना, पारिवारिक, सामाजिक एवं रिश्तों की समस्याएं, गरीबी तथा बेघरपन, ये सभी इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, किन रोगों को स्किज़ोफ्रेनिया मनोरोग अधिक होता है? अपने में खोए रहने वाले लोगों में, चुप रहने वाले लोगों में, कम मित्र रखने वाले लोगों में, इन सभी में इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर चवालीस, मनोरोगों के मुख्य कारण हैं आनुवंशिक या जैविक कारण, शारीरिक गठन एवं व्यक्तित्व, शारीरिक शरीर वृत्तिक कारण, ये सभी इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, मानसिक रोग होने के मनोवैज्ञानिक कारण हैं आपसी संबंधों में तनाव, किसी प्रिय व्यक्ति की मृत्यु, आर्थिक हानि, विवाह एवं तलाक, ये सभी इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर छियालीस, मानसिक रोगों के सामाजिक सांस्कृतिक कारण हैं सामाजिक एवं मनोरंजक गतिविधियों से दुराव, राजनीतिक, प्राकृतिक या सामाजिक दुर्घटनाएं, सामाजिक बोध एवं अवरोध, ये सभी इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, मनोरोगों को उत्पन्न करने या बढ़ाने में योगदान रहता है परीक्षा या प्यार में असफलता, कार्य निवृत्ति, कार्य को खो देना, ये सभी इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, किन का सेवन मनोरोगों की उत्पत्ति का कारण बन सकता है। रासायनिक तत्वों, कुछ दवाओं एवं धातुओं, मदिरा तथा अन्य मादक पदार्थों, ये सब इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर उनचास, निम्न में से कौन सा मानसिक रोग है? बाइपोलर डिसऑर्डर, अल्जाइमर, डिमेंशिया, ये सब इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर पचास, मानसिक रोगों की सूची में शामिल हैं पार्किंसन रोग, ऑटिज्म, डिसलेक्सिया एवं एडीएचडी, ये सब इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन, लत संबंधी मनोरोगों के उदाहरण हैं शराब की लत, नशे की लत, शराब एवं नशे की लत, ये सब इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर बावन, मानसिक रोग का उदाहरण है याददाश्त खो देना, कमजोर याददाश्त, भूलने की बीमारी, ये सब इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर तिरपन, मानसिक रोग के मुख्य लक्षण हैं उदास महसूस करना एवं व्याकुल हो जाना, अत्यधिक भय या चिंता, अपराध की भावना, ये सभी इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर चौवन, किन लक्षणों को दर्शित करने वाला व्यक्ति मनोरोगी हो सकता है? दोस्तों तथा अन्य गतिविधियों से अलग रहने वाला, मनोदशा में अत्यधिक परिवर्तन दिखाने वाला, शराब या नशीली दवाओं का सेवन करने वाला, ये सब इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर पचपन, कौन से लक्षण प्रकट करने वाला व्यक्ति मानसिक रोग से पीड़ित हो सकता है? खाने की आदतों में बड़े बदलाव, अत्यधिक क्रोध है या हिंसक व्यवहार, आत्मघाती सोच, ये सब इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर छप्पन, मानसिक रोग का कारण बन सकता है कोई पुरानी चिकित्सा समस्या, दर्दनाक सम दर्दनाक मस्तिष्क की चोट, शराब या ड्रग्स का प्रयोग, ये सब इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर सत्तावन, कितने वयस्कों में से एक व्यक्ति को कभी ना कभी कोई मानसिक बीमारी होती है? पाँच में से। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, मानसिक रोगों का सामना किया जा सकता है तनाव को नियंत्रित करके, आत्मसम्मान को बढ़ाकर, अपने को सामाजिक कार्यों में लगाकर, ये सभी। क्वेश्चन नंबर उनसठ, मानसिक रोग निदान में परीक्षण किए जाते हैं शारीरिक परीक्षण, लैब टेस्ट, मनोवैज्ञानिक मूल्यांकन, ये सब इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर एक साठ क्वेश्चन नंबर साठ, कौन से लक्षण दिखाने पर एक मानसिक रोगी को अस्पताल में भर्ती करवाने में की आवश्यकता होती है? आत्मघाती विचारधारा, कई दिनों से नींद न आए या खाना न खाए हुए व्यक्ति को जो मति भ्रम या भ्रम में हो, इन सभी लक्षणों वाले व्यक्ति को। क्वेश्चन नंबर इकसठ, मनोरोगी की मनोचिकित्सा में शामिल होती है व्यक्तिगत चिकित्सा और ग्रुप थेरेपी एवं पारिवारिक चिकित्सा, संज्ञानात्मक व्यवहार थेरेपी, ये सब इसमें ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर बासठ, मानसिक रोगों में इस्तेमाल होने वाली दवाएं हैं एंटी डिप्रेसेंट दवाएं, चिंतारोधी दवाएं और मूड स्टेबलाइजर्स, ये सब इसमें द ऑप्शन सही है। स्टूडेंट ये हो गए हमारे बासठ क्वेश्चन और ये हमारा आखिरी भाग था। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.